जी में हम विप्रो की शेयर लियते हैं, 170 शेयर है, 720 की रेट से हैं 720 ये कब लिया था विक्रम जी आपने? वन येर हो गया लगवज में पुरानी खरीद लग रही है, काफी पहले की खरीद है, उसलता है एक साल पहले से आपने स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं, लेकिन क्लिरली उसका फायदा नहीं मिला विप्रो अगर IT स्टॉक में देखें, सबसादा अंडर परफॉर्म करने वाला अगर कोई स्टॉक था तो विप्रो ही था, और इस वक्त देखें, काफी ज़्यादा रुकसान आपको इस स्टॉक में हो रहा है स्नेहा क्या सजेस्ट करेंगी विप्रो में, 170 शेर्स, 720 के लेवल पर इन्होंने ले लिया था अब यह लेवल्स कब तक देखने को मिल सकते हैं आपको स्टॉक में या फिर स्टॉक कर लेना चाहिए इने विप्रो से अब कर आप सांटर देखें तो उनके बाइंग लेवल्स आने के लिए काफी समय लग सकता है तो पेटर होगा कि आप थोड़ा सा स्विच्छी कर लें हालकि विप्रो में अगर आप समय दे सकते हैं तो आप होल्ड करें यहां पर पेटर होगा करके कि आप कोई दूसरे काउंटर मुझे काफी अच्छा लग रहा है करन्ट लेवल्स पर अगर आदे के तो अपको फिर आप को फिर आपको लग रहा है कि कोई दूसरा काउंटर आपको लेना है तो यू केन लुक फरवर्स फॉर यूबियल या तो फिर आप अगर आइटी पैक में ही शिफ्ट करना चाहते है तो आप TCS इनफोर्स ये काउंटर भी काफी अच्छे है और इंफाक काफी अच्छे रिकवर भी कर रहे हैं तो आई वुट से करके कि थोड़ा सा स्विच करेंगे तो बैटर रहेगा अगर आपको समय देना है यू किन ग आइसाइड टुवर्द्स 410-420 जोन तो यह लाइस निकालना बहुत जरूरी उसके बाद जाके एक अच्छी थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिल सकती है तो आई तिंग यहां पर अगर आपको कोल करना है तो एक 370 के आसपास या 380 के आसपास ये रेंज एक अच्छा बे तो आई टी में आपको कहां पर अपने दाओं लगाने चाहिए आपको स्नेहा ने बता दिये हैं आगे बढ़ेंगे अब रश्मी का सवाल लेंगे और ये सवाला है वाटसेप के जरीए